सो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब स्वस्थ एंड मस्त होंगे। तो आज हम बात करने वाले हैं ड्रीम इलेवन पे। अगर आपको रैंक वन आना है या फिर ज़्यादा अमाउंट अर्न करना है तो आपको तीन गलती नहीं करनी होगी। ऐसी तीन गलती क्या है जो कि आप बार-बार करते हैं ड्रीम इलेवन पे, तो उसके बारे में बात करने वाले हैं और साथ ही साथ उसका सॉल्यूशन देने वाले हैं कि ऐसा तीन गलती आपको नहीं करना है। तो ये तीन गलती क्या है जो कि आप बार-बार करते हैं, जिसके कारण आप 39 या फिर 49 का लीग ज्वाइन करते हैं, उससे भी आप बाहर हो जाते हैं, आप खुद का अमाउंट भी रिकवर नहीं कर पाते हैं, ठीक है, आप लॉस में चले जाते हैं। तो ज़्यादा अमाउंट अर्न करने के लिए हम आपको बताने वाले हैं यहाँ पे कि आपने क्या-क्या गलती आज तक करा है, वह गलती आपको आगे नहीं करनी है और आगे से आपको क्या ध्यान रखना है वह भी बताएंगे, ठीक है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले गलती जो है आपका वो है टॉस। टॉस तो कौन सी टीम टॉस जीतती है इसके बारे में आपको पता पहले ही चल जाता है, 15 मिनट से 30 मिनट पहले ही आपको पता चल जाता है। अगर टीम टॉस जीत के और बैटिंग करने का फैसला करती है, इसका मतलब पिच जो है बैटिंग पिच है, पिच बैटिंग पिच है। अगर टॉस जीतने के बाद बॉलिंग करने का फैसला करती है, इसका मतलब पिच जो है बॉलिंग पिच है, ठीक है। तो पिच रिपोर्ट आपको यहां से पता चल जाता है, ठीक है, यहां से आपको पिच रिपोर्ट की जानकारी हो जाती है। तो सबसे पहला जो है वो है टॉस, कौन सी टीम जीतती है इसके बारे में जानकारी होना आपको आवश्यक है। टॉस जीत के कौन सी टीम पहले बैटिंग करने आ रही है या फिर बॉलिंग करने जा रही है, ये चीज आपको जानकारी होना चाहिए, ठीक है। सेकंड है हाईएस्ट सिलेक्शन प्लेयर। सेकंड है हाईएस्ट सिलेक्शन प्लेयर, ठीक है। तो सबसे ज्यादा बड़ा गलती आप यहीं पे करते हैं, 90% 80% में जो भी सिलेक्ट हो रहा होता है उसको आप सिलेक्ट कर लेते हैं अपने टीम में और आपको लगता है कि हमने बहुत ही अच्छा टीम बनाया है और हमें ड्रीम इलेवन में रैंक वन आने से कोई नहीं रोक सकता, ऐसा आपको लगता है, ठीक है। और आप सोचते हैं कि हम सबसे बेहतर टीम बनाए हैं और यहाँ पे होता क्या है कि आपका 5 से 6 प्लेयर जो है डीटी में आ जाते हैं। DT means dream team, dream team में आ जाते हैं 5 से 6 प्लेयर, ठीक है। इस तरह से आपको लगता है, वो भी बाद में पता चलता है कि 5 से 6 प्लेयर जो है डीटी में है, बाकी का आपका जो है डीटी से बाहर है। और क्या गलती करते हैं, गलती आपका यही होता है कि आप सबसे ज़्यादा जो भी सिलेक्शन हो रहा होता है प्लेयर, आप उसको सिलेक्ट कर लेते हैं सभी को। तो यहाँ पे सेकंड गलती आप यही करते हैं। थर्ड गलती जो है आपका वो है C and V C, C and V C. Third गलती आपका सी एंड वी सी है। तो सी वी सी मतलब कैप्टन वाइस कैप्टन। यहाँ पे आप क्या करते हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन में सिलेक्शन परसेंटेज देखते हैं, ठीक है। सिलेक्शन परसेंटेज देखते हैं कि किसका ज़्यादा है, तो ज़्यादा यहाँ पे 50% भी चल जाता है सी वी सी में, थर्टी परसेंट कुछ इस तरह से रहता है और यहाँ पे थर्टी फोर्टी, ठीक है। तो इस तरह से जहां पे भी आप देखते हैं आप इसको कैप्टन बना लेते हैं, इसको वाइस कैप्टन बना लेते हैं। थर्ड गलती आप यहीं पे करते हैं। और यहाँ पे आपको क्या करना है, सेकंड वाले पे सभी को आपको हाईएस्ट प्लेयर चूज नहीं करना है, ठीक है। जो भी सिलेक्शन हो रहे हैं हाईएस्ट में, मतलब हाईएस्ट परसेंटेज में सिलेक्ट हो रहे हैं, उसको आपको सभी को सिलेक्ट नहीं करनी है। और यहाँ पे आपको हाईएस्ट परसेंटेज में सीवीसी नहीं बनानी है। आप ये तीन गलती करते हैं और इन्हीं तीनों गलती के कारण आप पाँच से छः प्लेयर ही सिर्फ डीटी ला पाते हैं, ड्रीम टीम ला पाते हैं, ठीक है, ड्रीम टीम के अंदर ला पाते हैं, जिसके कारण आप अपना या तो 49 का जितना भी आरएस आपने लगाया है 49 का या फिर 39 का, ठीक है, तो ये आप विन कर पाते हैं या फिर इससे भी आप बाहर हो जाते हैं। तो चलिए इसको कैसे विन करना है, कैसे जीतना है, ज़्यादा अमाउंट कैसे लाना है और हमें लॉस जो है हमारा जितना भी आज तक लॉस हुआ है उसको हमें रिकवर कैसे करना है, तो वो चीज़ हम आपको बताने वाले हैं। ये तीनों गलती आपको नहीं करनी है। सो चलिए आगे देखते हैं कि ये तीनों गलती कैसे हम सुधार सकते हैं और जिसके कारण हम ज़्यादा से ज़्यादा बड़ा अमाउंट अर्न करेंगे, हमारा जो है ज़्यादा से ज़्यादा प्लेयर डीटी में रहेंगे और हम 49 39 से ज़्यादा अमाउंट भी अर्न करेंगे। ये भी हमारा जो है लॉस में नहीं जाएगा, हम इसे रिकवर भी करेंगे, लॉस हमारा रिकवर भी होगा और ज़्यादा बड़ा अमाउंट अर्न करेंगे। हो सकता है हम रैंक वन में भी आ सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये तीनों गलती आपको नहीं करनी है। सबसे पहले बात करते हैं टॉस की। तो टॉस विन किसने करा, कौन से टीम ने टॉस विन करा है, ठीक है। और टॉस विन करने के बाद बैटिंग करने आ रहा है या बॉलिंग करने आ रहा है। अगर बैटिंग करने आ रहा है तो पिच ऑब्वियसली क्या है, बैटिंग पिच है, बैटिंग पिच है। और अगर बैटिंग पिच है तो हम यहाँ पे प्लेयर कैसा सेलेक्ट करेंगे, कैसा सेलेक्ट करेंगे, दो ओपनर को सेलेक्ट करेंगे, दो ओपनर प्लेयर को हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। अगर टॉस विन करके बैटिंग करने आता है तो पिच बैटिंग पिच है और सिलेक्शन जो है हम दो ओपनर बैट्समैन को सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। अगर टॉस लूज करती है, लूज करती है, ठीक है, तो बॉलिंग करने के लिए आएगी, ठीक है। तो बॉलिंग करने आएगी तो पिच कैसा है, बॉलिंग पिच है, बॉलिंग पिच है। और यहाँ पे हमें कैसा सेलेक्ट करना है, मिडिल ऑर्डर बैट्समैन हमें यहाँ पे सेलेक्ट करना है, मिडिल ऑर्डर बैट्समैन, बैटर भी कह सकते हैं, मिडिल ऑर्डर को हमें यहाँ पे सिलेक्ट करना है, ठीक है। जो मिडिल ऑर्डर पे खेलने आते हैं उसको हमें यहाँ पे सिलेक्ट करना है। अगर टॉस लूज करती है और बॉलिंग करने आती है तो बॉलिंग पिच है, और अगर टॉस विन करती है और बैटिंग करने के जगह पे अगर बॉलिंग करने का निर्णय करती है तो पिच कैसा है, फिर बॉलिंग पिच है तो हम वहाँ पे भी मिडिल ऑर्डर बैट्समैन को सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। सो कुछ इस तरह से टॉस का फंडा हो गया खत्म। अब बात करते हैं आगे बॉलिंग में कैसे हमें सिलेक्ट करना है, ठीक है। बॉलिंग हमें किसको किसको सिलेक्ट करना है, तो बॉलिंग में हमें पेसर्स को ज़्यादा लेना है। पेसर्स जहाँ पे लिखा हुआ रहेगा, जैसे बैटिंग पिच है तो बैटिंग पिच पे पेसर्स नहीं चलेंगे, स्पिनर चलेंगे। कौन चलेंगे? स्पिनर, स्पिनर चलेंगे। अगर बॉलिंग पिच है तो पेसर्स यानी कि फास्टर बॉलर और स्पिनर दोनों चलेंगे, तो वहाँ पे हमें दोनों को ही सिलेक्ट करना है। और जो हाईएस्ट में जो हाईएस्ट में सिलेक्ट हो रहा है, हाईएस्ट परसेंटेज में सिलेक्ट हो रहा है, सिलेक्ट हो रहा है, ठीक है, सिलेक्शन हो रहा है इसका हाईएस्ट परसेंटेज में, तो इसको हमें यहाँ पे सिलेक्ट करना है बॉलिंग में, ठीक है। बॉलिंग में हमें पेसर्स स्पिनर को सिलेक्ट करना है। अगर पिच बैटिंग है तो हमें स्पिनर सिलेक्ट करना है, और पिच अगर बॉलिंग है तो पेसर्स को और स्पिनर को दोनों को सिलेक्ट करना है, लेकिन स्पिनर को हम ऑलराउंडर से भी ले सकते हैं, इसलिए हमें पेसर्स को ज़्यादा बॉलिंग से उठाना है, मतलब फास्टर बॉलर को बॉलिंग से उठाना है। 80 परसेंट नाइन्टी परसेंट जो भी सिलेक्शन हो रहे हैं, सबसे हाईएस्ट सिलेक्शन वहाँ से हमें उठाना है, ठीक है, बॉलिंग। के बाद बात करते हैं ऑलराउंडर की। अब बात करते हैं ऑलराउंडर की, तो ऑलराउंडर में क्या करना है, ऑलराउंडर में आपको स्पिनर लेना है, स्पिनर को सिलेक्ट करना है, जिसको कि बैटिंग मिलता हो बॉलिंग भी मिलता हो। अगर नहीं भी मिलता है बैटिंग बॉलिंग, <laughs> मतलब कि बॉलिंग तो मिलता ही होगा, अगर बॉलिंग मिल रहा है तो वो बॉलिंग एंड बैटिंग, बैटिंग दोनों से आपको ये पॉइंट देंगे और ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट आपको देके ये जिताएँगे। तो यहाँ पे जो है ना, इस ऑलराउंडर को, ऑलराउंडर को भी आपको हाईएस्ट सिलेक्शन वाला ही सिलेक्ट करना है, जो कि 80% में सिलेक्ट हो रहा है या फिर 90% में सिलेक्ट हो रहा है, उसको आपको सिलेक्ट करना है। हो सकता है 70% लास्ट हो सिलेक्शन में, तो ऐसे प्लेयर को आपको सिलेक्ट करना है जो कि ऑलराउंडर में है। देख, और यहाँ पे अभी आपको देखना है कि मिडिल ऑर्डर बैट्समैन कौन है, बॉलिंग भी करेगा, स्पिनर भी है, बैटिंग भी करेगा, ठीक है। सो यहाँ पे क्या है, स्पिनर बॉलिंग करेगा, ठीक है, और बैटिंग भी करेगा। मिडिल ऑर्डर बैट्समैन होना चाहिए। मिडिल ऑर्डर बैट्समैन अगर ये है ऑलराउंडर में आपका, ठीक है, ऑलराउंडर में मिडिल ऑर्डर बैट्समैन आपको चूज करना है हाईएस्ट परसेंटेज सिलेक्शन वाला। अगर मिडिल ऑर्डर बैट्समैन अगर आपने चूज कर लिया तो आपका सबसे ज़्यादा पॉइंट होगा, सबसे ज़्यादा पॉइंट अर्न होके आएगा, बनेगा और आप विन कर जाएंगे। हो सकता है आप रैंक वन भी ला सकते हैं या फिर आप ज़्यादा अमाउंट अर्न करेंगे, आप अपने लॉस को रिकवर कर पाएँगे, ठीक है। सो कुछ इस तरह से है। सो अब बारी है कैप्टन और वाइस कैप्टन की, ठीक है, कैप्टन और वाइस कैप्टन की। तो कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बनाए, ये सबसे ज़्यादा मुश्किल होती है कि आप कैप्टन और वाइस कैप्टन किसको चुने कि हमारा जो है कैप्टन भी अच्छा खेले, वाइस कैप्टन भी अच्छा खेले और ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट हमें मिले। और कैप्टन वाइस कैप्टन अगर अच्छा नहीं खेलता है तो हो सकता है आप रैंक वन तो क्या विनिंग जोन से भी बाहर हो सकते हैं, ठीक है। तो कैप्टन वाइस कैप्टन किसको बनाए, तो यहाँ पे एक ट्रिक है जो कि सभी को नहीं पता, मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। सो यहाँ, और अगर मेरे बाद अगर कोई बताता है या फिर आपको यूट्यूब पे मिलता है तो हो सकता है मेरा कॉपी किया हो, ठीक है। तो यहाँ पे है ना आपको zero point four three, zero point two three इस तरह से सिलेक्शन में दिखेंगे, ठीक है। हाफ, जैसे यहाँ पे ट्वेंटी ट्वेंटी है ना, ट्वेंटी का डिफरेंस है, पॉइंट ट्वेंटी का, तो कुछ इस तरह से रहेंगे आपके डिफरेंसेस। या फिर ये कैप्टन में, ये वाइस कैप्टन में आपको दिख रहे हैं परसेंटेज पॉइंट में है, तो इनको कोई भी कैप्टन नहीं बना रहा है। इसका मतलब है वन वन ऐसे आपको दिखेंगे कैप्टन में, ठीक है। और यहाँ पे पॉइंट समथिंग पॉइंट समथिंग रहेंगे, तो इन दोनों को आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। मतलब ये है कि आप पाँच परसेंट से कम, पाँच परसेंट से कम जो भी जिसका भी सिलेक्शन हो रहा है सी वी सी में, ठीक है, कैप्टन और वाइस कैप्टन में, तो इन दोनों को आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। जिसका भी सिलेक्शन फाइव परसेंट से कम है उसको आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं, ठीक है। सो कुछ इस तरह से है, ये आपको कोई नहीं बताएगा, ये आपको हो सकता है यूट्यूब में मिल जाए कि फाइव परसेंट से कम वाले को आपको सिलेक्ट करना है सीवीसी के लिए, कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, लेकिन ये आपको डिफरेंसेस कोई नहीं बताएगा कि यहाँ पे फोर्टी है, यहाँ पे ट्वेंटी थ्री है, तो इनमें दोनों में ट्वेंटी का डिफरेंस है, पॉइंट ट्वेंटी का डिफरेंस है, ठीक है। और यहाँ पे वन है और यहाँ भी वन है, तो इनको अगर हम कैप्टन भी बना लें, वाइस कैप्टन भी बना लें तो भी ये चलेंगे, ठीक है। सो कुछ इस तरह से है। और अगर ट्वेल्व है, इधर ट्वेल्व है, इधर भी ट्वेल्व है, तो ये भी चलेंगे भाई, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन में नहीं, ये थोड़े से नीचे रहेंगे, कैप्टन वाइस कैप्टन के नीचे रहेंगे, दो तीन प्लेयर के नीचे हो सकते हैं, तो ये भी चलते हैं भाई, ये भी चलते हैं। परसेंटेज सिलेक्शन परसेंटेज इतने अगर रहते हैं twelve, eleven, eleven, seven, seven, तो कुछ इस तरह से जो है ये सारे कैप्टन वाइस कैप्टन में चलते हैं। तो इन सभी को आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना लीजिएगा। अगर पाँच से छह टीमों का कैप्टन वाइस कैप्टन आप इस तरह से बना लेते हैं तो आपको रैंक वन आने से कोई नहीं रोक सकता। और आप अपने लॉस जो है ना, लॉस लॉस अभी तक आपने जितना भी करा है लॉस, वो रिकवर कर पाएंगे, ठीक है, वो आप रिकवर कर पाएंगे। और ये मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूँ, ठीक है। मैंने जो बोला, जिस तरह से बताया, अगर इस वीडियोस को अगर आपने पूरी देखी होगी, अगर पूरे अच्छे से आपने समझा होगा, तो आपको जीतने से कोई नहीं रोक सकता। आप अच्छा खासा पॉइंट अर्न करेंगे और आप अभी तक जितने भी लॉस चल रहे होंगे आपके, जितने भी आपने लॉस करा होगा, उस लॉस को रिकवर कर पाएंगे। सो ये आप गलती करते हैं टॉस का और बॉलिंग बैटिंग प्लेयर चूज़ करने में, ठीक है। सो हाईएस्ट सिलेक्शन सीवीसी कैसे आपको चूज़ करना है, कैप्टन वाइस कैप्टन। सो इतने सारे गलतियां आप करते हैं। सो अगर आपको हमारी वीडियो थोड़ी भी बहुत अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट करिए, साथ ही साथ सब्सक्राइब करिए। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।